नमस्कार मैं हूँ आपके साथ प्रियांशु शर्मा और आप देख रहें ग्लोबल इंडिया की खास पेशकश आईए रुखे करते हैं हाँच की तमाम खबरों पर रविवार को छे वर्षय बालक की चायनिस मामशे के दोर से दुखत घटना के बाद धार जिला प्रिशासन हरकत में आगिया है और प्रिशासन कामला दुकानों पर बिग रहे मामशे के धागी को लिकर अल सुभा कड़ीकार वही कने पोहच किया जिसी त्रेता विक्रिताओं कट किया और मासुम की दर्दनाक मौत हो गई इस घटना के संघ्यान में लेती हुई धार कलेक्टर एस पी मृतक के परिजनों के पास पहुचे और सातवना दी है साथी धार कलेक्टर ने पतंग विक्रेताओं से अपेल की है कि विधार की हटवाड़ा में आकर धागा को ज तहनीम रत के घर बहुचकर परिवार जनों को साथ बना दी है देखे कल की यह जो कनिश्क की साथ वर्षी बालक की माजह से जो उसका दुखत उसका निधन हुआ है यह बहुत ही हिर्दयवदारक है और वास्ताव में बहुत कष्ट हो रहा है इसमें हम लोगों ने सब्सक्राइब करें और इसके साथ मेरा सभी जिले वासियों से खासका धाव शहर वासियों से आग रहे है यदि हम इस माजह का उपयोग बंद कर देंगे तो अपने आपी समस्या का निधान हो जाएगा कई बार हम लोग ना समझी में इससे होने वाले घटनाओं को नहीं स लेकिन जिन लोगों ने इसको यदि पूर में कभी खरीद लिया है या उनके घरों में किसी भी स्थिती में यह पड़ा हुआ है तो यदि हमें कनिश को को सची शद्धानजली देनी है तो सवत्य अपने घरों में रखे गए इस प्रकार के माजह को आप लोग निकाल करके इसके तिलांजली दे दीजिए पैचला गाड़ियों में डाल दीजिए या आज शाम को हटवाड़ा में जगें पर जहां में लोग कनिश को शद्धानजली दे रहे हैं वहां करके उसको आप छोड़ जाईए कोई कारवाई नहीं होगी उसको उठा करके सब अगनी में उस सब्सक्राइब करेंगे जो हमारी जिम्मेदारी है उससे हम लोग इच्छे नहीं अटेंगे और शेहर के लिए जागने का वक्त है कि वह इसकी पिनरवत्ती ना होने लिए